जय आरसीएम सभी को मेरी तरफ से। आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आए हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके लिए हम चाहे हमारे घर की महिलाएं हो या फिर हमारे जो घर के पुरुष साथी हैं, या अगर हम पूरी फैमिली की बात करें, उनके लिए ये हमेशा you know one of the most interesting topic रहता है। जब बात आती है हमारे पेट पूजा की, यस, जब हम बात करते हैं हम आज खाने में क्या बना है या फिर दिन में खाने में क्या बना है, और खाना एक ऐसी चीज है जो हमारे अंदर you know एक बहुत ही ज्यादा एक्साइटमेंट क्रिएट कर देती है। हमें ऐसा लगता है कि काश आज कुछ अच्छा बना हो। जब हम बहुत ज्यादा थक हार के अपने फील्ड से you know या फिर बच्चों की अगर हम बात करें, बच्चे स्कूल से जब घर आते हैं, उनके मन में सिर्फ एक ही चीज होती है कि काश आज मम्मी ने बहुत अच्छा कुछ टेस्टी सा बनाया हो, राइट। सो जब टेस्टी से खाने की बात आती है, ये हमेशा हमें याद रखना है कि खानों को स्वादिष्ट बनाने के लिए जो सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है वो सामग्री बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, अच्छे स्वाद की होनी चाहिए और साथ ही चार चांद लगा दे, बहुत ही सुनहरा, बहुत ही सुंदर खुशबू उस खाने में से आना चाहिए। क्योंकि खाना एक ऐसी चीज है जिसको हम खाते हैं और हमारा सिर्फ पूरा पेट नहीं बल्कि हमारा पूरा शरीर, हमारा मन, इतना सुकून मिलता है हमारे शरीर को, हमारे मन को। ऐसा लगता है कि आहा, आज तो हमने जो है कुछ अच्छा और मजेदार खाया। और इसीलिए हमेशा जो एक्साइटमेंट होती है खाने को लेकर के वो कभी कम नहीं होती। आप अगर एक सब्जी को दो दिन भी खाओगे तब भी, भी आप उतने ही स्वाद से खाओगे क्योंकि वो आपकी फेवरेट सब्जी है, राइट। बट उस सब्जी को फेवरेट बनाने का काम कौन करता है? उसके पीछे जो मसालों का इस्तेमाल किया जाता है या जो आ, बाकी की चीजों का या बाकी की सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है, वो इम्पोर्टेंट हमारे लिए है जानना। और आज की जो ट्रेनिंग है वो इसी टॉपिक के ऊपर है कि ऐसे क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स या ऐसी क्या-क्या सामग्री हम मसालों के रूप में या फिर हम अगर किसी अच्छे कोई फूड आइटम को अगर हम बना रहे हैं तो उसके लिए हम ऐसा क्या अलग हट करके इस्तेमाल करें जिससे हमारे ओवरऑल जो टेस्ट बड्स हैं वो भी खुल जाए, साथ ही साथ एक जो खुशी है, एक खाने की जो खुशी है, एक, एक तृप्ति जो हमें मिलती है, एक मजा जो हमें मिलता है वो भी हमें जरूर मिल जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज की ट्रेनिंग की, जो है हमारी किचन क्वीन। और खास तौर से आज की जो ट्रेनिंग है वो सारी लेडीज के लिए one of the favourite trainings होगी क्योंकि उनके इंटरेस्ट की बात यहाँ पर आई है। क्योंकि जितनी भी फीमेल्स हैं उनको खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है और उनको ये भी चीज में बहुत मजा आता है कि कौन सा नया मसाला डाल के मैं कोई नया एक्सपेरिमेंट करूं और एक अच्छी डिश में एक अलग ही स्वाद में वहां पर इन्वेंट करूं। जी हाँ, हम सब लोग भी नए नए स्वाद की भी खोज करते हैं और वही स्वाद की खोज के लिए हम किस तरीके से सामग्री को किस मात्रा में इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए भी हमें हैट्स ऑफ करना चाहिए सारी फीमेल्स को। लेकिन फीमेल्स के साथ साथ अब हमारे जितने भी पुरुष साथी हैं उनका भी इंटरेस्ट जनरेट हो गया है। उनको भी ऐसा लगता है कि चलो आज मैं भी कुछ नया बनाता हूँ या आज मैं कुछ नया ट्राई करता हूँ, राइट? और भले ही उन्हें बेसिक टेक्निक्स अगर नहीं भी पता होंगी, बट फिर भी जितना आजकल आप देखोगे ना यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियोस देखने के बाद भी आप ट्राई करते हो और जो भी मसाले या जो भी सामग्री आपके पास में रहती है उसके इस्तेमाल से जितने भी पुरुष साथी हैं वो भी कुछ नया अच्छा अच्छा आविष्कार करके हमारे लिए डिशेस के रूप में लेके आते हैं जो बहुत ही स्वादिष्ट होती है, राइट? सो बिना देरी किए मैं आप सभी लोगों के साथ में हमारी आज की जो ट्रेनिंग है उसके बारे में आज आ, मैं आपसे बात करूंगी। सो, आज का हमारा जो मेन टॉपिक है वो ही है FMCG, यानी एक ऐसा you know एक ऐसी कैटेगरी या एक ऐसी इंडस्ट्री जो हमारे लिए फास्ट मूविंग है। क्योंकि जब हम FMCG की बात करते हैं, FMCG हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है। चाहे ओवरऑल अगर हम अपनी ग्रोथ की बात करें, बिजनेस ग्रोथ की बात करें, उसके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बट अगर हम इसका दूसरे नजरिए से देखें तो ये हर घर में इस्तेमाल होने वाला, सुबह शाम दिन रात इस्तेमाल होने वाला ऐसा प्रोडक्ट है जो फास्ट मूविंग है। नाम ही इसीलिए इसका FMCG रखा है, यानी fast moving consumer goods, right? So बिना फेल हुए, बिना कुछ किए, uh, फिर भी हमारा ये जो ओवरऑल FMCG का जो कैटेगरी है या FMCG की जो इंडस्ट्री है, ये हमारे लिए बहुत बहुत ज्यादा ज़रूरी है, बहुत अच्छे से मदद करती है ये हमारी ओवरऑल ग्रोथ को लेकर के। और यहाँ पर एक चीज हमें और समझनी है कि फाइनली एक ऐसा रेंज, एक ऐसी you know product की रेंज जो uh, हमें हमेशा डिमांड में रहेगी। यस, ये हम कह सकते हैं कि ये हमेशा डिमांड में रहेगी क्योंकि इसके बिना हम इंसानों का गुजारा नहीं है और ये हमारी बेसिक नेसेसिटी है। इसके बिना हम लोग बिल्कुल भी नहीं रह सकते। चाहे हम दाल की बात करें, चावल की बात करें या फिर मसालों की बात करें, आटे की बात करें, इन सभी प्रोडक्ट्स के बिना हम नहीं रह सकते क्योंकि ये हमें ऊर्जा देने में मदद करते हैं, खाना हमें शक्ति देने में मदद करता है, हमारे जीवन को और ज्यादा आयु बढ़ाने में मदद करता है, हमें एनर्जी देने में मदद करता है। तो आज अगर हमें खाना ना मिले तो शायद हम जिंदा भी ना रहें, और इसीलिए हमेशा ये इंडस्ट्री हमारे लिए फ्रूटफुल होती है, कभी भी लॉस में नहीं जाने वाली इंडस्ट्री है और इसी से हमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट, बहुत ज्यादा फायदा भी होता है। तो जैसे कि FMCG की मैंने आपसे बात करी, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स है। जब हम फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स की बात करते हैं, ये कंज्यूमर पैकेज्ड गुड्स के नाम से भी जाना जाता है और इसका बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये कि कोई भी प्रोडक्ट जो बहुत ही ज्यादा जल्दी बिक जाए और बहुत ही ज्यादा जल्दी इस्तेमाल में भी आ जाए, राइट। अगर आप जैसे मान लीजिए आप जाते हैं बाजार में और दो किलो आप दाल लेकर के आते हैं या दो किलो अगर आप चावल लेकर के आते हैं, तो आप देखते हैं कि उसको आप पूरे साल भर नहीं चलाते हो, राइट। आपके दो किलो चावल या दो किलो दाल आपकी हार्डली कुछ एक महीने के अंदर में कंज्यूम हो जाती है। वो भी डिपेंड करता है कि आपके घर में मेंबर्स कितने हैं। और यही जो प्रोडक्ट रेंज है ये जल्दी जल्दी इस्तेमाल होने वाली है और इसीलिए इसमें, इस रेंज में उदाहरण के रूप में आप क्या-क्या सामान लेकर के आ सकते हैं, जैसे कुछ खाद्य पदार्थ हो गए या कुछ पेय पदार्थ हो गए, या फिर अगर आप बात करते हैं चॉकलेट की या बात करते हैं आप कैंडीज की, या फिर अगर आप सूखे सामान की बात करें जैसे हो गया इडली, मैदा, डोसा, या फिर अगर हम इन आइटम्स की भी बात करें या चावल की भी बात करें, तो ये सारे प्रोडक्ट्स बहुत ही आसानी से और बहुत ज्यादा जल्दी आपके घर में कंज्यूम होते हैं। ये कुछ आपके सामने एक आंकड़ा है जिसको आपको समझना जरूरी है कि भारत में जब हम FMCG की बात करते हैं, बहुत ही ज्यादा उल्लेखनीय है अगर हम देखें इसकी ग्रोथ। FMCG सेक्टर में और भी बोला गया है कि लगभग चौदह प्रतिशत बहुत ज्यादा अच्छे से अच्छे रूप में बढ़ोतरी होने वाली है लगभग 2025 तक, राइट। अगर आप देखो 2000 है, जिसमें आज 2020 के आंकड़े की अगर हम बात करें तो लगभग 110 अरब का अमेरिकी डॉलर अगर हम देखें तो ऑलरेडी हम अचीव कर चुके हैं, जबकि ये और ज्यादा बढ़ने वाला है। तो अब आप सोचिए कि कितना जरूरी, कितना महत्वपूर्ण हो गया है आज हमारे लिए FMCG के सारे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना और उन प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना। जब हम FMCG के क्षेत्र की बात करें और खास तौर से आप सब लोग, आप, मैं, हम सब लोग एक बहुत ही बुरी महामारी से गुजरे हैं, हाल ही में गुजरे हैं और अभी भी हम उस महामारी से बिल्कुल भी ऊपर नहीं उभर पाए हैं, और वो था क्या हमारा कोविड नाइनटीन। और आप देख सकते हैं कि एकमात्र FMCG ही एक ऐसा सेक्टर था जिसमें कोविड नाइनटीन भी हो या कोई भी महामारी हो, लेकिन इस सेक्टर में कभी भी घटोतरी नहीं आएगी, कभी भी घाटा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हम सबके लिए जरूरी है कि खाना हम कभी नहीं छोड़ सकते, महामारी हो चाहे ना हो, बट खाने के बिना हमारा जिंदगी नहीं है, हमारा गुजारा नहीं है और इस बात का हमें ध्यान रखना जरूरी है। और इसीलिए जब कुछ व्यवसाय अवसरों की बात करूं मैं आप सभी लोगों के सामने, सो ग्रामीण बाजार में खपत का बढ़ता है स्तर, यहाँ पर ये समझना जरूरी है। साथ ही साथ स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी हमारे लिए ये एक बहुत बड़ा अवसर है, क्योंकि बहुत ज्यादा ऐसे स्वास्थ्य के या हेल्दी प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें तो वो भी आते हैं और लोग उनका भी सेवन करते हैं अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए। जब हम भारत खाद्य उद्योग के लिए बात करते हैं तो ये हमें एक ऐसा सकारात्मक दृष्टिकोण देता है कि जहां पर हमें प्रूफ होता है कि हम सही जगह पे चुनाव करके सही प्रोडक्ट पर इन्वेस्ट करते हैं और सही प्रोडक्ट को बिजनेस के रूप में एज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी लेकर के हम अपने बिजनेस को बढ़ाते हैं। और यही हमें याद रखना है कि जो भी प्रोडक्ट आज हम FMCG की मदद से टैप कर रहे हैं, लोगों को प्रमोट कर रहे हैं, लोगों को बेच रहे हैं, वो सारे प्रोडक्ट प्रीमियम क्वालिटी के होने चाहिए। तो ये जो हमारे प्रोडक्ट्स की गुणवत्ता है इसका हमें पता होना चाहिए और लोगों को हमें सही रूप में भी आगे बताना चाहिए। और एक बहुत ही अच्छी एक कहावत कही गई है, या अगर कहावत नहीं, आप सब लोगों की या मेरे मन की एक ही बात है, जब खाना खाएंगे अच्छा तो हमेशा हमारा मन रहेगा अच्छा और हमेशा और भी रहेगा अच्छा, क्योंकि खाना हमें वो सुकून देता है जिससे हमें लगता है कि आ आज मेरा जीवन सफल हुआ, क्या खाना बना है, राइट। और यही सोच के साथ में हमेशा कोई भी खाना हम खाते हैं। सो FMCG के उत्पाद रेंज अगर हम देखें तो आज हमारे आरसीएम में हमने हमेशा कोशिश करी है कि आप बस नाम लीजिए और वो प्रोडक्ट हम अपने आरसीएम के द्वारा आपके लिए अवेलेबल करवाएंगे। और इसीलिए चाहे आप देखो पर्सनल केयर रेंज हो, या आप देखो होम केयर रेंज हो, या आप देखो ब्यूटी की रेंज हो, या फिर हमारी FMCG की रेंज हो, तो ओवरऑल आपको हर एक प्रोडक्ट एक अच्छी क्वालिटी के रूप में आपके सामने हम लेकर के आते हैं ताकि आप बहुत ही अच्छा फायदा ले सके और साथ ही अच्छी क्वालिटी की शुरुआत करें अपने घर में, अपने घर में अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट का इस्तेमाल करके।